नमस्कार, Asia News India में आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
अयोध्या में 22 जनवरी 2024 को राम मंदिर का लोकार्पण होना है। इसी बीच अयोध्या में मस्जिद की नींव रखने की भी खबर सामने आई है। रमजान से पहले मस्जिद की नींव रखी जाएगी। यहाँ पहली नमाज मक्का के इमाम अब्दुल रहमान अल सुदैस पढ़ेंगे। भाजपा नेता हाजी अराफत शेख ने शुक्रवार को यह जानकारी दी। हाजी अराफत शेख को मस्जिद विकास समिति का चेयरमैन बनाया गया है। उन्होंने बताया कि मोहम्मद पैगंबर के नाम पर मस्जिद का नाम मोहम्मद बिन अब्दुल्ला रखा जाएगा। अराफत शेख ने बताया कि अयोध्या से करीब 25 किलोमीटर दूर बनने वाली मस्जिद भारत की सबसे बड़ी मस्जिद होगी। इसमें 21 फीट ऊंची और 36 फीट चौड़ी दुनिया की सबसे बड़ी कुरान रखी जाएगी, जो 18-18 फीट पर खुलेगी। कमेटी के चेयरमैन ने कहा कि हम बाबर को नहीं मानते। बाबर तीर, तलवार और भाला लेकर हमारे देश में आया था, इसलिए वो हमारा आइडियल हो ही नहीं सकता। हम गरीब नवाज को मानने वाले लोग हैं, नबी को मानने वाले लोग हैं। सरकार ने हमें पाँच एकड़ जमीन दी थी, कुछ जमीन हमने खरीदी है। कुल 11 एकड़ जमीन में यह प्रोजेक्ट बनेगा। मस्जिद परिसर में कैंसर हॉस्पिटल बनेगा, जहां हर धर्म हर मजहब के लोगों का मुफ्त इलाज करेंगे, जिससे देश में मोहब्बत का पैगाम जाएगा। स्कूल, म्यूजियम और लाइब्रेरी बनेगी। यहाँ वेज किचन बनेगा, जो यहाँ आने वाले लोगों को मुफ्त खाना खिलाएगा। यहाँ इंजीनियरिंग, मेडिकल, डेंटल जैसे पांच कॉलेज बनेंगे। वहाँ दुबई से बड़ा एक्वेरियम बनेगा। अराफत शेख ने बताया कि भारत साधुओं का, संतों का देश है, पीरों का देश है, गरीब नवाज का देश है। फरवरी के बाद एक अच्छा दिन देखकर रमजान से पहले हमारे पीर उसकी नींव रखेंगे।
इसी के साथ बने रहिए Asia News India के साथ। धन्यवाद।